नमस्कार फ्रेंड, आज जो है ना फाइनली बी एन मंडल यूनिवर्सिटी से एक बड़ी अपडेट निकल कर आए हुए हैं आप लोगों के सामने। पीजी का जो है ना थर्ड मेरिट लिस्ट जारी कर दिए गए हैं। तो आप लोग को हम इस वीडियो में बताएंगे कि थर्ड मेरिट लिस्ट आप लोग कैसे अपने स्मार्टफोन से डाउनलोड कर सकते हैं और उस और उसमें अपना नाम फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग को हम बताते हैं। तो अपने मोबाइल फ़ोन में कोई सा ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है BNMU। वैसे तो आप लोग को पता ही होंगे ये BNMU का ऑफिशियल साइट है। तो उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑनलाइन पोर्टल लिखे हुए हैं। तो आप लोग को जो है ना यहाँ पे ऑनलाइन पोर्टल पे क्लिक करना है। तो चलिए हम ऑनलाइन पोर्टल पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक नया विंडो पॉपअप ओपन हो जाएंगे।
तो इस तरह का
डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे आपके सामने दोस्तों। तो आप लोग को यहाँ पे व्यू मेरिट लिस्ट पे आप लोग को क्लिक करना है। तो चलिए हम व्यू मेरिट लिस्ट पे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही क्लिक कीजिएगा व्यू मेरिट लिस्ट पर तो इस तरह का डैशबोर्ड आप आपके सामने ओपन हो जाएंगे। इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होने के बाद यहाँ पे एकेडमी सेशन यहाँ से आप लोग को फिल कर लेना है। तो चलिए हम तेईस टू चौबीस फिल कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे डिग्री टाइप में आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि पीजी। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे आप लोग डिग्री सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिग्री हम सेलेक्ट कर लेते हैं MA। तो चलिए उसके बाद यहाँ पे देखिए थर्ड मेरिट लिस्ट शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे जो है ना आप लोग को जिस भी सब्जेक्ट का आप लोग यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा तो डाउनलोड हो जाएंगे। अन्यथा अगर आप लोग सब्जेक्ट वाइज डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग सब्जेक्ट चूज कर लीजिएगा। तो जैसे हम इकोनॉमिक्स यहाँ से चूज कर लेते हैं तो सिर्फ यहाँ पे इकोनॉमिक्स का मेरिट लिस्ट शो होंगे। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा तो ये पीडीएफ आपके स्मार्टफोन हो या पीसी हो उसमें डाउनलोड हो जाएंगे। तो चलिए देखिए दोस्तों पीडीएफ ये डाउनलोड हो चुके हैं। डाउनलोड होने के बाद आप लोग को यहाँ पे सर्च का लोगो है, यहाँ पे आप लोग को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग को नाम सर्च कर लेना है। उसके बाद नाम सर्च कर नाम सर्च करने के बाद इस तरह का जो है ना हाईलाइट हो जाएंगे। इसी तरह आपका नाम। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ से आप लोग को एप्लीकेशन नंबर मिला लेना है और यहाँ से आप लोग को अपना नाम मिला लेना है। उसके बाद यहाँ पे डीओबी है, उसके बाद यहाँ पे मेल है, उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी दिए हुए हैं। तो इसी तरह दोस्तों आप लोग अपना अपना नाम चेक करना नाम चेक कर लीजिएगा। तो यही एक छोटा सा अपडेट था जो कि हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को बता दिए। मेरे।